जैश्री राद ये क्या महाबले? आज ये कैसा व्षरूप धारन किया है आपने? आपकी प्रसनता के लिए प्रभू मेरी प्रसनता के लिए आप से ये किस ने कहा कि मैं किसी विशेश रूप से प्रसन्न होता हूं और वो भी इस रूप से ये ज्ञान तो मुझे स्वयम माता सीता से मिला है रभू जानकी से जानकी ने आपसे ऐसा क्यों कहा और कब कहा? कि आज प्राताकाल संध्याबंदन के पश्चा जब मैं माता सीता से प्रसाद पाने गया कि प्रणाम माते भूख लगी है प्रसाद दे माते हाँ पूत्र तनीक ठैरो कि अ कि माते एक प्रश्ण पूछू कि महा ज्यानी हनुमान हमसे कुछ जानना चाहते हैं अविश्य पूछे अंजना नंदन कि माते इस दिव्या के नाखनने से आप इतनी व्याखन हो गए और मिलते ही सदा की भाती प्रसन्द हो गई माते कि यह तो स्रीयों का रहसी है पूद्र तुम्हें कैसे बता दू अच्छा अच्छा उदास मत्यों कि देखो कि इसे सिंदूर कहते हैं आंजने कि इससे क्या होता है माते है क्या होता है कि आप भी बोले नाथ की तरह बोले हैं अनुमाई कि अच्छा सुनों कि संसार की हर्स अपने स्वामी के नंभी जीवन के मंगल कामना के लिए अपने मांग में सिंदूर धारण करती है और मैं भी इसलिए सिंदूर लगाती हूं इसलगाने से आप इस्वामीं और होते हैं और क्पर यम प्रशन होते ह। इससे लगाने से प्रभू दिरखायों होते हैं और प्रसन भी होते हैं माते हैं हाँ पूत्र फिर प्रसन होते हैं धन्यवाद मादें आज्या दीजिए अरे हनुमात तनिक सुनो तो पूत्र हुआ है प्रिप्राम झेरम, झेर्ण झेर्ण कर दो कि दो कर दोनिए कर दो के दो कर दो कि दो है कि इसलिए मैंने भी सिंदूर लगा लिया प्रभु किन्तु हनुमान कि जानकी तो चुटकी पर सिंदूर लगाती है परन्तु आपने तो अपने शरीर का कोई भी हिसा रिक्ति नहीं छोड़ा मैंने सोचा प्रभु केवल चुटकी भी सिंदूर लगाने से आप दिरखायू हो जाते आते तो यदी मैं संपूर्ण देव पर सिंदूर लगा लूँ तो आप चिरंजीवी हो जाएंगे और प्रित्वी छोड़के कभी भी अपने धाम नहीं जाएंगे प्रभु कि सदैर हम भाक्तों के पास ही रहेंगे प्रभु आम प्रभु झाल प्रभु